Hello everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज के क्लास में डिस्कस करेंगे 7 मार्च का most important current affairs. Friends, current affair के साथ साथ इस क्लास में हम लोग स्टैटिक जीके भी कवर करेंगे, साथ ही कल की क्लास का क्विक रिवीजन भी कराया जाएगा। क्लास के लास्ट में कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। फ्रेंड्स, इस क्लास की PDF आप सभी को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं, डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। भारत की स्वचालित ट्रेन टक्कर सुरक्षा प्रणाली का क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, कवच। आइए डिस्कस कर लेते हैं कवच के बारे में। भारतीय रेलवे ने एक स्वचालित ट्रेन टक्कर सुरक्षा प्रणाली यानी कवच का हाल ही में सफल परीक्षण किया है। कवच स्वदेशी रूप से विकसित प्रणाली है जो ट्रेनों के बीच टकराव को रोकती है। अब डिस्कस करेंगे रेलवे से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आगामी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, एक एक करके क्विक रिवीजन कर लेते हैं। हल्दीबाड़ी चिलाहाटी रेल मार्ग किन दो देशों के बीच है? तो फ्रेंड्स याद रखना है भारत और बांग्लादेश के बीच। हल्दीबाड़ी पश्चिम बंगाल में है जबकि चिलाहाटी है बांग्लादेश में। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि वर्तमान में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री कौन है। कौन सी ट्रेन दक्षिण रेलवे की पहली एकीकृत प्रबंधन प्रणाली प्रमाणित ट्रेन बन गई है? Chennai Mysore Shatabdi express. Rail budget को आम बजट से किस समिति की सिफारिश पर अलग किया गया था? एकत्रित समिति की सिफारिश पर। रेल बजट को आम बजट से किस समिति की सिफारिश पर विलय किया गया था? विवेक देबरॉय समिति की सिफारिश पर। लाइफलाइन express भारत की पहली हॉस्पिटल ट्रेन है। रेल यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए भारतीय रेलवे ने हाल ही में कौन सा मिशन लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स याद रखना है मिशन अमानत। जयनगर और कुर्था रेलवे किन दो देशों के बीच है? भारत और नेपाल के बीच। भारत का 100% विद्युतीकरण रेलवे जोन कौन सा है? पश्चिमी मध्य रेलवे जोन, जिसका मुख्यालय जबलपुर मध्य प्रदेश में है। भारत में कुल कितने रेलवे जोन हैं? 18। भारतीय रेलवे ने पहले पोर्ट होटल का उद्घाटन हाल ही में कहां पर किया है? मुंबई, महाराष्ट्र में। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं वर्तमान में विनय कुमार त्रिपाठी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, राजस्थान हाई कोर्ट के कार्यवाहक जस्टिस के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा option A, justice M M Srivastava को। एम एम श्रीवास्तव को आप लोग पिक में देख सकते हैं। आपको बता दें कि एम एम श्रीवास्तव अकील अब्दुल हामिद कुरैशी की जगह लेंगे। अब डिस्कस कर लेते हैं अन्य हाई कोर्ट के प्रमुख चीफ जस्टिस रिवीजन।
आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? प्रशांत कुमार। मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हाल ही में कौन बने हैं? मुनीश्वर नाथ भंडारी। इलाहाबाद हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है राजेश बिंदल को। कलकत्ता हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है प्रकाश श्रीवास्तव। गुजरात हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं अरविंद कुमार। तेलंगाना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं सतीश चंद्र शर्मा। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनाया गया है आरबी मालीमत को, जबकि कर्नाटक हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है Ritu Raj Awasthi. Next question discuss करेंगे, किस राज्य सरकार ने मन्नार की खाड़ी पाक खाड़ी में डुडोंग के लिए भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना का निर्णय लिया है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तमिलनाडु सरकार ने। पाक खाड़ी आप लोग मैप में देख सकते हैं, ये है इंडिया और ये है श्रीलंका। डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर। यह भारत को डुगोंग संरक्षण के संबंध में दक्षिण एशिया उपक्षेत्र में अग्रणी राष्ट्र के रूप में कार्य करने की सुविधा प्रदान करेगा, प्रदान करता है। डुडोंग, जिसे सी काउ भी कहा जाता है, सिरेनिया श्रेणी की चार जीवित प्रजातियों में से एक है तथा यह सहकारी स्तनपायी की एकमात्र मौजूदा प्रजाति है जो भारत सहित भारत के समुद्र में विशेष रूप से रहती है। फ्रेंड्स, इसका मुख्य भोजन है समुद्री घास। अब डिस्कस कर लेते हैं आगे संरक्षण रिजर्व के बारे में। देश के उन संरक्षित क्षेत्रों को दर्शाते हैं जो आमतौर पर स्थापित नेशनल पार्क, वन्य जीव अभयारण्यों और आरक्षित तथा संरक्षित जंगलों के मध्य बफर जोन के रूप में कार्य करते हैं। अब डिस्कस करेंगे top five Tamil Nadu latest current affair, यानी हाल ही में खबरों में रहा तमिलनाडु। कौन सा राज्य वर्ष 2022 में पहली बार राजा राजेंद्र चोल की जयंती मनाएगा? तमिलनाडु। सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस कहाँ शुरू की गई है? तो फ्रेंड्स याद रखना है तमिलनाडु राज्य में। कांजू वैली वेटलैंड को तमिलनाडु का सोलहवां पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया है। किस राज्य सरकार ने तमिल थाई बाजतू को राज्य गीत घोषित किया है? तमिलनाडु ने। हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने विकास इंजन का सफल परीक्षण किस राज्य से किया है? तमिलनाडु से। अब आप लोग जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि इसरो की स्थापना कब की गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। थेन्यम या कालिया अट्टम किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया जाने वाला एक अनुष्ठानिक नृत्य है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी केरल राज्य में।
आपको बता दें कि यह लोक नृत्य और कला को प्रदर्शित करता है। अब डिस्कस कर लेते हैं भारत के प्रमुख शास्त्रीय नृत्य। भरतनाट्यम तमिलनाडु का है, कथकली केरल का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। फ्रेंड्स ये याद रखिएगा क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट है, अक्सर ये एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। उड़ीसी उड़ीसा का है, सत्रिया असम का है, मणिपुरी मणिपुर का है, मोहिनीअट्टम है केरल का। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वदेश दर्शन पुरस्कार का गठन किया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा हाल ही में इस पुरस्कार का गठन किया गया है। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस अवार्ड के बारे में। पर्यटन मंत्रालय ने राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन और विभिन्न क्रियान्वयन एजेंसियों द्वारा किए गए प्रयासों को सम्मानित करने के लिए विभिन्न श्रेणियों में स्वदेश दर्शन पुरस्कार का गठन किया है। आपको बता दें कि स्वदेश दर्शन योजना के तहत 500 से अधिक पर्यटन स्थलों पर पर्यटन संबंधी बुनियादी ढांचा विकसित किया गया है। फ्रेंड्स याद रखिएगा कि स्वदेश दर्शन योजना की शुरुआत की गई थी 2014-15 में। डिस्कस कर लेते हैं पर्यटन से संबंधित top five questions quick revision. Bharat सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था के लिए पर्यटन के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए किस दिनांक को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस के रूप में स्थापित किया है? 25 जनवरी को। केरल का पहला कारमा पार्क कहाँ पर बन रहा है? हिल स्टेशन बागामोन में, जो कि कहाँ पर है? केरल राज्य में। भारत पर्यटन दृष्टि दस्तावेज 2035 किसने जारी किया है? फैत ने। विश्व पर्यटन दिवस हर साल कब मनाया जाता है? फ्रेंड्स याद रखना है 27 सितंबर को। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? मैड्रिड, स्पेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, भारत सरकार ने नई दिल्ली में आईटीयू के एक क्षेत्रीय कार्यालय और नवाचार केंद्र की स्थापना के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आईटीयू के साथ। आइए डिस्कस कर लेते हैं आईटीयू के बारे में। भारत सरकार ने नई दिल्ली में आईटीयू के एक क्षेत्रीय कार्यालय और नवाचार केंद्र की स्थापना के लिए अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के साथ मेजबान देश समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। मेजबान देश समझौता क्षेत्रीय कार्यालय की स्थापना और संचालन के लिए कानूनी और वित्तीय ढांचा प्रदान करता है। आपको बता दें कि नई दिल्ली में आईटीयू का एरिया ऑफिस और innovation centre Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, Iran, Maldives, Nepal, Sri Lanka और भारत सहित दक्षिण एशियाई देशों की सेवा करेगा।
आईटीयू सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के लिए संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है। वर्तमान में एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं इसमें। अब डिस्कस कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय दूर संघ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। स्थापना 17 मई अठारह सौ पैंसठ में की गई थी और वर्तमान संघ के महासचिव हैं हाउलिंग जाहो। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, निम्न में से कौन सी एयरलाइंस सौर ईंधन का उपयोग करने वाली विश्व की पहली एयरलाइन बनने की योजना बना रही है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी स्विच एयरलाइंस, जैसा कि आप लोग पिक में देख सकते हैं। डिस्कस कर लेते हैं स्विस इंटरनेशनल एयरलाइंस के बारे में। स्थापना 1 अप्रैल 2002 में की गई थी। मुख्यालय बेसल स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान अध्यक्ष रेटो फ्रेंसी योनी है, जबकि सीईओ हैं डाइटर ब्रैंक्स। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस ऑटोमोबाइल कंपनी ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक नया ब्रांड यानी कि वीडा का अनावरण किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हीरो मोटोकॉर्प ने। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसी से रिलेटेड। हीरो मोटोकॉर्प ने अपने उभरते गतिशीलता समाधानों और आने वाले इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक नया ब्रांड बीडा, बीडा का अर्थ है जीवन, का अनावरण किया है। अब डिस्कस कर लेते हैं हीरो हीरो मोटोकॉर्प के बारे में। स्थापना 19 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। संस्थापक ब्रज मोहन लाल मुंजाल हैं और वर्तमान में चेयरमैन है doctor Pawan Munjal. Next question discuss करेंगे, हाल ही में केंद्र सरकार ने दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? फ्रेंड्स याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C justice DN Patel को। डीएन पटेल को आप लोग पिक में देख सकते हैं। केंद्र सरकार ने नई दिल्ली उच्च न्यायालय मुख्य न्यायाधीश के न्यायमूर्ति डीएन पटेल को दूरसंचार विभाग निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया है। वह पदभार ग्रहण करने की तारीख से चार साल की अवधि के लिए या सत्तर वर्ष की आयु प्राप्त करने तक नियुक्त किए गए हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप फाइव प्रमुख अध्यक्ष नियुक्तियां। किसने परिधान निर्यात संवर्धन परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? नरेंद्र कुमार गोयनका ने। हाल ही में किसे 2022 के लिए सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? टी एस त्रिमूर्ति को। संजीव मेहता फिक्की के अध्यक्ष बने हैं। विवेक जौहरी केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है प्रोफेसर एम जगदीश कुमार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड और किसने हरित ऊर्जा लक्ष्यों के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट आंसर होगा option C, solar energy corporation of India limited ने। डिस्कस कर लेते हैं हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के बारे में। स्थापना 1974 में हुई थी, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है और हाल ही में चेयरमैन बने हैं पुष्प कुमार जोशी। फ्रेंड्स याद रखिएगा कि यह भारत की एक महारत्न कंपनी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने दुनिया के सबसे बड़े शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण का लगातार सातवां संस्करण शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, टाटा आईपीएल 2022 के लिए किस घरेलू कार्ड को भुगतान नेटवर्क को ऑफिशियली पार्टनर बनाया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, रुपे को। फ्रेंड्स आपको बता दें कि रुपए भारत की तरफ से अपनी तरह का पहला ग्लोबल कार्ड भुगतान नेटवर्क है। अब डिस्कस कर लेते हैं टाटा आईपीएल 2022। टाटा आईपीएल 2022 26 मार्च से शुरू होगा और फाइनल 29 मई 2022 को खेला जाएगा। यह टूर्नामेंट का पंद्रहवां संस्करण है। यह टूर्नामेंट मुंबई और पुणे में खेला जाएगा। इस बार आईपीएल में कितनी टीमें भाग ले रही हैं? तो फ्रेंड्स याद रखना है 10 टीमें। तो फ्रेंड्स ये था आज का करंट अफेयर। अब डिस्कस कर लेते हैं डेली स्टैटिक जीके डोज। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस को छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को। सैंडर्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? मंगल पांडे ने। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? चाणक्य यानी कि कौटिल्य ने। जय जवान जय किसान नारा किसने दिया है? लाल बहादुर शास्त्री ने। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो फ्रेंड्स याद रखना है केरल का। कल के क्लास का क्विक रिवीजन कर लेते हैं। एशिया के सबसे बड़े डिफेंस एक्सपो 2022 को स्थगित कर दिया गया है, जिसका आयोजन होने वाला था गुजरात के गांधीनगर में। बारहवें आईसीसी महिला विश्व कप 2022 खेल का आयोजन किया जा रहा है न्यूजीलैंड में। सूरज सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का आयोजन किया जाएगा हरियाणा में। किस संगठन ने मोनोलिथिक माइक्रोवेव इंटीग्रेटेड सर्किट विकसित किया है, जिसका उपयोग E O S zero four के रडार इमेजिंग उपग्रह मॉड्यूल में किया जाएगा? तो इसका, इसको विकसित किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। किसने उनचास शिक्षकों को राष्ट्रीय आईसीटी पुरस्कार से सम्मानित किया है? अन्नपूर्णा देवी ने।
पूर्व ऑस्ट्रेलियाई लेग स्पिनर का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया है, सैन वान का। किस आईआईटी की तरफ से national mission for clean Ganga के पूर्व महानिदेशक राजीव रंजन मिश्रा को गंगा पुनरुद्धार पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? आईआईटी रुड़की। विमानन कंपनी जेट एयरवेज के नए सीईओ बने हैं संजीव कपूर। आगे डिस्कस करेंगे centre for science and environment state of India की पर्यावरण रिपोर्ट के अनुसार सतत विकास सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? 120वें स्थान पर। ग्रामीण क्षेत्रों में अपनी गाड़ियों की पहुंच बढ़ाने के लिए अनुभव नाम से एक चलते फिरते शोरूम को किसने लॉन्च किया है? टाटा मोटर्स ने। यूएस कोविड वैक्सीन का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश है बांग्लादेश। किस भारतीय बैंक ने प्रतिबंधित रूसी संस्थानों को बैंकिंग माध्यमों के जरिए भुगतान पर रोक लगा दी है? एसबीआई ने। तो फ्रेंड्स ये था कल का करंट अफेयर। अब कल की क्लास में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर एक बार देख लेते हैं। पीएम गांधी मोदी द्वारा लिखित ए नेशन टू प्रोटेक्ट नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? मनसुख मांडविया ने। किस राज्य सरकार ने दवाओं की डिलीवरी के लिए स्काई एयर के साथ साझेदारी की है? हिमाचल प्रदेश सरकार ने। लंबे समय तक शांत रहने के पश्चात विस्फोट होने वाला ज्वालामुखी क्या कहलाता है? सुसुप्त ज्वालामुखी। फ्यूजियामा किस देश का ज्वालामुखी पर्वत है? तो फ्रेंड्स याद रखना है जापान का। विसुवियस ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? इटली में। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। हाल ही में जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे पुराने भालू गुलाबों का हाल ही में किस नेशनल पार्क में निधन हो गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन, भिलाई लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीजल लोकोमोटिव कारखाना कहाँ स्थित है? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? तो इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज की क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। Thank you, thank you so much.